आज हम कौन पफ बनाने वाले हैं। पावभजी पावडर, जीरा पीसा हुआ, आमचुर पावडर, सून, ये बॉइल के हुए स्वीट कॉन, एक बारीक सुधारा हुआ कैपसिकम, और गुहू का बूंदा हुआ आटा जिसमें हमने तिमॉन डाला है तेल, ये गरम तेल और ये सब सामगरी हम एक पैं में लेके इ अब बेली हुए रोखी को हम कट कर लेगे, अब इसमें हम मसाला भर देगे, अब मसाला भरने के बाद हम इसे बंद कर लेगे, अब इसे हम तर लेगे, आप इसे कोई भी शेप में बना सकते हो, जैसे मैंने इदर पूटली के शेप में बनाया है, आप इसको कोदिने के चट्नी और इंपली के चट्नी के साथ साथ कर सकते हो, तैंक यू,